Hello guys, welcome back to my channel code eater. Code eater channel में आप सबका स्वागत है और आज हम लोग बात करने जा रहे हैं बहुत ही बढ़िया blockchain के बारे में जिसका नाम है solana blockchain. तो इस कोर्स में हम लोग क्या क्या चीज़ें देखेंगे, तो इस कोर्स में हम लोग देखेंगे प्रोजेक्ट क्रिएशन, जहां पे हम लोग क्रिएट करेंगे सोलाना टोकन को। और अगर आपको रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं भी आती है तब भी चलेगा, क्योंकि सोलाना ने ये प्रोसेस काफ़ी ईजी रखा है ताकि आप कोई भी मतलब अपना token create कर सके और उसको लिस्ट आउट कर सके। तो ये प्रोसेस काफ़ी सिंपल होने वाला है। अगर आपको रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं भी आती है चलेगा, आपको ये समझ में आ जाएगा कि किस तरह से token create किया जाता है solana blockchain पे। प्लस हम लोग फिर solana blockchain के वॉलेट पे इसको ट्रांसफर भी करेंगे अपने टोकन को और उसको भी हम लोग देखेंगे। साथ ही साथ हम लोग इसमें बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे कि भाई हमें solana blockchain पढ़नी क्यों है, क्योंकि भाई हम अभी तक ethereum पढ़ते आ रहे थे, अब solana blockchain भी काफ़ी पॉपुलर blockchain होती जा रही है, तो हमें solana blockchain पढ़नी क्यों है इसके बारे में बात करेंगे। फिर हम लोग बात करेंगे solana blockchain है क्या। तो पहले मैंने वाई से शुरू किया है क्योंकि I think Y जब क्लियर होगा तो पढ़ने में भी थोड़ा ज़्यादा मज़ा आएगा, तो इसलिए पहले वाई बात करेंगे, फिर बात करेंगे solana blockchain के बारे में और फिर बात करेंगे कि किस तरह से solana blockchain अदर blockchain से डिफरेंस है। तो काफ़ी मज़ेदार ये कोर्स होने वाला है। पहला पार्ट थ्योरी को कंसिस्ट करेगा और दूसरा पार्ट हमारे प्रैक्टिकल को कंसिस्ट करेगा। तो आइए शुरू करते हैं। मैं बहुत एक्साइटेड हूँ इस वीडियो को लेके। I hope आप भी इस वीडियो को लेके एक्साइटेड होंगे और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना कि क्या आप लोग और भी एडवांस लेवल के प्रोजेक्ट्स चाहते हो रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर solana blockchain के ऊपर। ठीक है, तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर से। आइए शुरू करते हैं। ओके, तो एक्साइटमेंट मैंने बोल तो दिया, शुरू करते हैं। भाई एक चीज़ बच गई है, क्या इस कोर्स के कोई प्रीरिक्विजिट्स हैं? नहीं, इस कोर्स के कोई भी प्रीरिक्विजिट्स नहीं है। आपको कुछ भी सीखना या मतलब कुछ भी आने की ज़रूरत नहीं है इस कोर्स को करने के लिए। बस आपके सिस्टम पे कुछ चीज़ें इंस्टॉल होनी चाहिए, जैसे रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, सोलाना, जो कि मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के लिए। मगर मैं यही कहूँगा कि आप मेरा रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वाला ट्यूटोरियल देख लीजिए, वहाँ पे मैंने बताया है रस्ट इंस्टॉलेशन के बारे में। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से solana blockchain को आपको अपने सिस्टम पे इंस्टॉल करना है और उसको यूज़ करना है। तो कोई भी प्रीरिक्विजिट नहीं है इस कोर्स को करने के लिए। तो आइए अब शुरू कर देते हैं। तो आइए अब बात करते हैं कि आखिर में हमें solana blockchain पढ़नी क्यों है, क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं solana blockchain से, तो हमें पता होना चाहिए कि आखिर में solana blockchain में ऐसी क्या खास बात है जो कि हम इसे पढ़ने जा रहे हैं। तो अगर हम बात करें एक सेंट्रलाइज डेटाबेस की, ठीक है, तो इसको हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं कि एक सेंट्रलाइज डेटाबेस जो है, अगर हम बात करें इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रांजैक्शन पर, पर सेकेंड हो सकते हैं, तो एक सेंट्रलाइज डेटाबेस में 710,000 ट्रांजैक्शंस पर सेकेंड हो सकते हैं। जस्ट इमेजिन, ये नंबर बहुत ही बड़ा नंबर है, अभी इसको हम लोग विजुअली समझेंगे भी। प्लस अगर हम बात करें एक सेंट्रलाइज डेटाबेस की, तो सेंट्रलाइज डेटाबेस में एक खासियत ये होती है कि ये रेप्लिकेट बहुत तेज़ी से हो सकता है। मतलब कि, और जब मैं सेंट्रलाइज डेटाबेस कह रहा हूँ तो मतलब मैं बात कर रहा हूँ आपके जो भी सेंट्रलाइज कंपनीज हैं लाइक यूट्यूब है, अमेजॉन है, इनके पास अपने खुद के सर्वर हैं, अपने खुद के डेटाबेस है, राइट। मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो उनके ये जो डेटाबेस है, उनके जो सर्वर हैं, ये इतने अमाउंट का डेटा हैंडल कर सकते हैं, मतलब इतने अमाउंट ऑफ ट्रांजैक्शंस हैंडल कर सकते हैं पर सेकंड। प्लस इनका जो रेप्लिकेशन प्रोसेस है वो काफ़ी बढ़िया है, मतलब कि अगर आपको डेटा को एक जगह से दूसरी जगह भेजना है या फिर आपको डेटा को रेप्लिकेट करना है मल्टीपल ज्योग्राफिकल लोकेशन पे, जैसे कि यूट्यूब की अगर हम बात करें तो उसका सर्वर जो एक जगह पे नहीं है, बहुत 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 सारी जगहों पे है, तो डेटा को ट्रांसफर करना पड़ेगा। तो ये सारी चीज़ें उन सारी चीज़ों मतलब आपके एक सेंट्रलाइज डेटाबेस के केस में काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंट हैं, काफ़ी ज़्यादा फास्ट हैं। अब इस डेटा को ना थोड़ा एक विजुअल रिप्रेजेंटेशन से समझते हैं कि आखिर में ये जो नंबर है ना ये कितना बड़ा है blockchain के कंपैरिजन में, एक सेंट्रलाइज डेटाबेस और एक blockchain के बीच में ये गैप कितना बड़ा है, इसको समझते हैं। तो आइए अब इस डेटा को विजुअली समझते हैं कि आखिर में blockchain और डेटाबेस के ट्रांजैक्शन पर सेकंड में कितना डिफरेंस है। तो ये हमारी बहुत ही प्यारी सी एक अर्थ है, ठीक है। अब इस अर्थ को आप समझ सकते हो ट्रांजैक्शन पर सेकेंड ऑफ डेटाबेस। तो ये हमारी ट्रांजैक्शन पर सेकेंड डिमॉन्स्ट्रेट करी है हमारी ये अर्थ। अगर हम बात करें blockchain ट्रांजैक्शन पर सेकंड की, तो हमारी नॉर्मल blockchain जो होती है वो एक फुटबॉल को रिप्रेजेंट करती है, क्योंकि जो हमारे डेटाबेस का ट्रांजैक्शन पर सेकंड है वो है 710,000 पर ट्रांजैक्शंस पर सेकंड। वहीं अगर हम बात करें blockchain की, तो इसमें नॉर्मली अगर आप देखोगे बिटकॉइन के केस में तो I think 4 to 5 होता है नंबर, थोड़ा बहुत आगे पीछे वेरी करेगा, बट मतलब कि ज़्यादा नंबर नहीं है, ज़्यादा से ज़्यादा 30 तक ट्रांजैक्शन पर सेकंड को ही ज़्यादातर blockchain सपोर्ट कर पाती है, जो कि काफ़ी कम है डेटाबेस के ट्रांजैक्शन पर सेकंड में। मतलब कि हमारी एफिशिएंसी ट्रांजैक्शन पर सेकंड को करने में काफ़ी कम है इन कंपेरिजन टू डेटाबेस, अगर हम blockchain से उसको कंपेयर करते हैं, राइट। बट सोलाना क्या कहती है? सोलाना कहती है कि हम इसी मॉडल को पूरी तरीके से अडॉप्ट कर सकते हैं। मतलब solana blockchain का कहना है कि इसके अंदर इतना पोटेंशियल है कि ये इस डेटा को ईजिली रीच कर जाए। अभी सोलाना, जब मैंने लास्ट टाइम इंटरनेट चेक किया था तो 65,000 ट्रांजैक्शंस पर सेकेंड अभी तक हैंडल कर पा रहा है। और सोलाना का कहना है, मतलब सोलाना की जो कंपनी है उनका कहना है कि आने वाले टाइम में वो इतने ट्रांजैक्शंस पर सेकेंड को भी हैंडल कर पाएंगे, जो कि बहुत ही बड़ी बात है। नॉर्मली ethereum हो गया, बिटकॉइन हो गया, इतने ट्रांजैक्शन अभी बहुत कोसों दूर है मैं कहूँगा। और अभी सोलाना कह रहा है कि मैं ये डेटा को इस ट्रांजैक्शन पर सेकंड को कवर अप कर पाऊंगा। और सिर्फ यही नहीं, मैं मतलब जो एक सेंट्रलाइज डेटाबेस की क्वालिटी है उस सारी क्वालिटीज़ को solana blockchain में हम देख पाएंगे, जो कि बहुत बड़ी बात है, जिसको मैं कहूँगा एक blockchain के वर्ल्ड में एक रेवोल्यूशन की तरह है, क्योंकि अभी तक कुछ भी ऐसा हो नहीं पाया है। और इस वजह से बहुत सारे लोग blockchain को अभी तक यूज़ भी नहीं कर रहे हैं, क्योंकि उसमें ट्रांजैक्शन टाइमिंग और ये सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा हैं और लोग इसी तरह मतलब इसी चीज़ को मतलब you know as a debate में रख के कह देते हैं कि भाई इसलिए blockchain अच्छा नहीं है, इसलिए अच्छा नहीं है। मगर solana blockchain कह रही है कि भाई हम इसको यहाँ वाली चीज़ पे ले आके रहेंगे।
जो कि काफ़ी बढ़िया बात है, राइट। तो अगर हम बात करें solana blockchain की कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, तो पहला ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है as compare to other blockchain, मतलब इसके ट्रांजैक्शन पर सेकेंड को हैंडल करने की कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है as compare to other blockchains. Second चीज़, ये स्केलेबल है, जिस तरह से हमारा डेटाबेस स्केलेबल है उसी तरह से हमारी solana blockchain भी स्केलेबल है। थर्ड चीज़, ये काफ़ी सिक्योर है, मतलब कि क्योंकि ये क्या करती है, ये Rust programming language, C programming language, इस तरह की चीज़ों को यूज़ करती है अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को बनाने के लिए, तो काफ़ी ज़्यादा ये सिक्योर भी है। तो आपकी solana blockchain फास्ट है, स्केलेबल है और सिक्योर है, और आने वाले टाइम में हो सकता है कि इसमें भी आप लोग बहुत ज़्यादा अमाउंट में ग्रोथ देखें, तो इसलिए I think हमें solana blockchain पढ़नी चाहिए। तो आइए बात करते हैं solana blockchain के बारे में। Solana is an open source project implementing a new high performance permissionless blockchain. तो ये भी एक ओपन सोर्स प्रोजेक्ट है और एक परमिशनलेस blockchain है, मतलब यहाँ पे आपको कोई परमिशन की ज़रूरत नहीं है, पब्लिकली अवेलेबल है, आप इसको जाके यूज़ कर सकते हैं। और ये काफ़ी ज़्यादा हाई परफॉर्मेंस भी है, और क्यों है ये भी हम लोगों ने देख लिया कि why Solana is so important, right, क्योंकि इसके ट्रांजैक्शंस पर सेकेंड की जो कैपेसिटी है वो अदर blockchain के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है। और अगर बात करें सोलाना फाउंडेशन की, तो ये बेस कहाँ पे है? ये बेस है आपके जेनेवा स्विट्जरलैंड में, ठीक है। अब इनके फाउंडर के बारे में बात कर लेते हैं, तो इनके फाउंडर हैं एनाटोली याकोवेंको, और इन्होंने solana blockchain का वाइट पेपर 2017 में पब्लिश किया था। और जो आपकी solana blockchain है ये प्रूफ ऑफ हिस्ट्री पे वर्क करती है, और इसीलिए ये इतनी ज़्यादा फास्ट है, जो कि आपकी जो और सारी blockchain है वो वर्क करती है प्रूफ ऑफ वर्क या फिर प्रूफ ऑफ स्टेक, इस तरह की चीज़ों में, मगर जो ये प्रूफ ऑफ हिस्ट्री का कॉन्सेप्ट इन्होंने इंट्रोड्यूस किया ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट बना देता है आपकी solana blockchain को। तो आइए अब कंपेरिजन देख लेते हैं कि सोलाना और अदर ब्लॉकचेन्स में क्या डिफरेंस है। तो अगर हम बात करें solana blockchain की, तो ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है as compare to other blockchains, और इसके बारे में हम लोगों ने काफ़ी डिटेल में बात की हुई है, राइट। बात करें अगर solana blockchain की, तो इसमें फीस भी काफ़ी कम लगती है as compare to other blockchains. Plus ये जो blockchain है solana blockchain है, ये काफ़ी बेटर है एनवायरनमेंट के लिए, क्योंकि प्रूफ ऑफ वर्क जैसी चीज़ें काफ़ी ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम करती हैं। वहीं अगर हम बात करें solana blockchain की, तो ये इतनी ज़्यादा चीज़ों को कंज्यूम, मतलब इतनी ज़्यादा एनर्जी को कंज्यूम नहीं करती, तो आपके एनवायरनमेंट पर्पज से भी ये काफ़ी ज़्यादा सुटेबल। और हमारी solana blockchain यूज़ करती है रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज का। जैसा कि आपको पता है कि रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमारी सेफ्टी को फॉलो करती है, कॉन्करेंसी को फॉलो करती है और स्पीड को फॉलो करती है, तो हमारी solana blockchain को ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल बनाती है। और अगर आप लोगों ने रस्ट वाला ट्यूटोरियल मेरा नहीं देखा है तो आई बटन में मैं लिंक शेयर कर देता हूँ, आप उसको भी देख सकते हो। और जो बेस्ट पार्ट है हमारी solana blockchain का वो ये है कि ये स्केलेबल है as compare to other blockchains, जो कि अभी इतनी ज़्यादा स्केलेबल नहीं है, मगर solana blockchain यूज़ करती है प्रूफ ऑफ हिस्ट्री का, जिसकी वजह से ये ट्रांजैक्शन भी फास्ट करती है, प्लस ये स्केलेबिलिटी को भी फॉलो करती है। तो आने वाले टाइम में हो सकता है कि आप solana blockchain को भी as a predominant blockchain देखो। ओके, तो हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा थ्योरी को देख लिया भाई solana blockchain के लिए। अब चलिए थोड़ा प्रैक्टिकल करते हैं, और प्रैक्टिकल करने के लिए हम लोग सबसे पहला प्रोजेक्ट करने जा रहे हैं cryptocurrency क्रिएशन का। तो हम लोग टोकन क्रिएट करेंगे solana blockchain के लिए।
अच्छा, शुरू करने से पहले एक दो चीज़ें मैं बता दूं। और शुरू करने के लिए हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा solana blockchain को प्लस रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को, क्योंकि इन दोनों की हमें ज़रूरत पड़ेगी। अच्छा, मैं सोलाना को रन करने के लिए यहाँ पे आप देखोगे उबंटू का Oracle VM virtual box use कर रहा हूँ। मतलब मैं उबंटू ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज़ करूँगा solana blockchain को यूज़ करने के लिए, क्योंकि विंडोज़ में इंस्टॉलेशन में काफ़ी दिक्कत आता है solana blockchain के लिए। तो आप लोग क्या कर सकते हो, आप लोग ये ओरेकल वीएम Virtual Box में उबंटू को इंस्टॉल कर ले सकते हो। मैं जिसकी लिंक मतलब डिस्क्रिप्शन में आपके साथ लिंक शेयर कर दूंगा। आपको वहाँ उस एक चैनल है क्लेवर, मेरे को दिमाग में भी नाम नहीं आ रहा एग्जैक्ट, प्रोग्रामिंग नॉलेज करके आई थिंक, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर दूंगा, आप जाना और वहाँ से इंस्टॉल कर लेना उबंटू को अपने ओरेकल वीएम Virtual Box में। और जिनको नहीं पता है कि ओरेकल वीएम Virtual Box क्या है, तो ये आप समझ सकते हो कि आप अपने ऑपरेटिंग सिस्टम पे, अपने होस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम पे, जैसे कि मेरा होस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज़, मैं इस पर रन करना चाहता हूँ उबंटू को, तो मैं क्या कर सकता हूँ, ओरेकल वीएम Virtual Box को इंस्टॉल करके उस पर उबंटू का ऑपरेटिंग सिस्टम रन कर सकता हूँ। तो ये चीज़ आप कर सकते हो। जिनके पास पहले से उबंटू है उनके लिए कोई दिक्कत की बात नहीं है, और जिनको विंडोज़ पे ही ट्राई करना है तो भाई मैं उनको यही सजेशन दूंगा कि आप इनके इंस्टॉलेशन वाले पेज पे आओ, आप एक बार इनको ट्राई करो। यहाँ पे विंडोज़ के लिए भी इन्होंने इंस्टॉलेशन दिया है, मैंने ट्राई किया था, मेरे पे नहीं हुआ, मे बी आपके पर रन कर जाए। तो आप लोग करो और कमेंट में बताना अगर आपके पर रन कर जा रहा है तो। इसी, इसी स्टेप को फॉलो करके अगर कुछ ज़्यादा स्टेप्स लग रहे हैं तो भी कमेंट में बताना, तो फिर जो और भी व्यूअर्स होंगे, मतलब जो और भी व्यूअर्स होंगे उनको हेल्प होगी इंस्टॉल करने पे अपने विंडोज़ के सिस्टम पे, और मुझे भी हेल्प हो जाएगी, मैं भी अपने विंडोज़ पे इसको इंस्टॉल कर पाऊँगा। ठीक है, तो ये एक तरह से आप होमवर्क भी समझ सकते हो, बहुत से लोगों के लिए है। ठीक है, तो इसको इंस्टॉल करते हैं अब अपने उबंटू पे। तो कमांड बहुत ही सिंपल है, बस आपको यहाँ से कॉपी करना है। इसको मैंने कॉपी किया, मेरे पे तो वैसे पहले से इंस्टॉल है, मैं आपको बस स्टेप्स दिखा रहा हूँ। सिंपली आप पेस्ट करो, इंटर करो, तो यहाँ पे आपका इंस्टॉलेशन प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। जब ये इंस्टॉलेशन हो जाएगा तो ये आपसे कहेगा कि आपको अपनी टर्मिनल विंडो को, मतलब इस विंडो को बंद करना होगा ताकि वो आपके पाथ को री एडजस्ट कर सके इन्वायरमेंट वेरिएबल को। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ना, please update your path environment variable to include the Solana program. तो ये जैसे ही इंस्टॉलेशन कंप्लीट होगा, आपको क्या करना होगा, आ, वो वैसे खुद ही बताएगा, आपके इसी कमांड प्रॉम्प्ट में ही बताएगा कि भाई आपको अपने कमांड प्रॉम्प्ट को बंद करना है और फिर से ओपन करना है। जब आप फिर से ओपन करोगे और सोलाना डैश डैश वर्जन डालोगे तो आप देखोगे कि आपके ऊपर सोलाना इंस्टॉल हो चुका है। ठीक है, तो मेरे पे ये पहले से इंस्टॉल है तो मैं नहीं कर रहा, मैं इसको अभी यहाँ पे क्लोज कर दे रहा हूँ। अभी ये मैं आपको दिखा देता हूँ कि मेरे पे सोलाना इंस्टॉल है। ठीक है, वर्जन देख सकते हो आप। तो यहाँ पे मेरे पास सोलाना का सी लाइव वर्जन इंस्टॉल है और मैं इसी का यूज़ करने जा रहा हूँ। ठीक है, ठीक है, तो आइए अब शुरू करते हैं solana blockchain पे पहला प्रोजेक्ट cryptocurrency क्रिएशन। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने एक फोल्डर क्रिएट किया हुआ है solana blockchain करके, आप देख सकते हो मैंने एम के डी I R किया है, उसके बाद solana blockchain करके एक फोल्डर क्रिएट किया और फिर उसके अंदर सी डी किया, चेंज डायरेक्टरी किया, और अब मैं solana blockchain के फोल्डर के अंदर हूँ।
तो सबसे पहला प्रोसेस जो हमें करना है, जो सबसे पहला स्टेप हमें करना है, वो है कि हमें अपने लिए वॉलेट क्रिएट करना होगा। और मैं एक चीज़ पहले क्लियर कर दूं कि Solana Blockchain में cryptocurrency क्रिएट करने के दो तरीके हैं। एक तो आपका सी एल आई मेथड होता है और दूसरा आपका होता है जो कि आप जावास्क्रिप्ट फाइल के थ्रू करते हो। तो जो जावास्क्रिप्ट फाइल के थ्रू आप करते हो वो थोड़ा बड़ा प्रोसेस है, थोड़ा लंबा प्रोसेस है। वही जो आप सी एल आई मेथड के थ्रू करते हो वो काफ़ी ईजी प्रोसेस होता है, क्योंकि इससे आप तुरंत से कुछ कमांड्स के थ्रू cryptocurrency अपनी क्रिएट कर पाते हो। तो हम लोग क्या देखने जा रहे हैं, हम लोग सी एल आई कमांड का देखने जा रहे हैं। डेफिनेटली मैं लिंक शेयर कर दूंगा आपके साथ डॉक्यूमेंटेशन की, जहां पे आप जावास्क्रिप्ट का यूज़ करके एक cryptocurrency क्रिएट कर सकते हो या token create कर सकते हो Solana Blockchain में। मगर हम लोग एक सी एल आई मेथड देखेंगे ताकि हम लोग जल्दी से एक token create करके Solana Blockchain पे देख सकें, ठीक है। तो सबसे पहले हमें क्या करना होगा, वॉलेट क्रिएट करना होगा। तो इसके लिए मैं लिखूंगा सोलाना, इसके बाद मैं लिखूंगा डैश की जेन। तो ये हमें क्या करके देगा, ये हमें जनरेट करके देगा हमारे लिए पब्लिक की, मतलब कि हमारे वॉलेट के लिए ये पब्लिक की जो होती है, राइट, हमारे पब्लिक की के थ्रू, पब्लिक की के थ्रू ही सारा cryptocurrency ट्रांजैक्शन होता है। तो जैसे ही मैं सोलाना की जेन करूंगा तो आप देखोगे कि हमारे पास वॉलेट क्रिएट होकर आ जाएगा, जिसमें कि हमारे पास हमारी एक पब्लिक की होगी। Okay, sorry for that mistake, यहाँ पे हम लोगों को सोलाना की जेन न्यू भी लिखना था। और अब हम लोग यहाँ पे, अच्छा, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि ये मुझसे कह रहा है कि आपको ओवरराइट करना पड़ेगा इसको। एक्चुअली में क्या है कि मैंने पहले से ही क्रिएट करके रखा हुआ है blockchain, मतलब कि अपने पब्लिक की को, तो वही वो कह रहा है कि आप क्या इसको ओवरराइट करना चाहते हो। तो आपके केस में क्या होगा, आपके केस में पब्लिक की अब तक जनरेट हो चुकी होगी, मगर मेरे केस में ये जनरेट नहीं हुई है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको फोर्सफुली क्रिएट करूँगा ताकि मैं आपको दिखा सकूँ। तो मैं कीजन, आप देख सकते हो ऊपर लिखा हुआ है फोर्स करके, तो न्यू फोर्स कर दूंगा, तो मुझे यहाँ पे आप देखोगे कि पब्लिक की और वो मिल जाएगा। ओके, तो जनरेटिंग अ न्यू पेयर, और यहाँ पे इंटर कर दीजिए और ये देखिए, तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो हमारे पास अब हमारी पब्लिक की आ चुकी है। ये हमारी पब्लिक की है, इसी के थ्रू हम लोग सारे ट्रांजैक्शंस करेंगे। अगर हमें कमांड के थ्रू अपनी पब्लिक की जाननी है तो हमें सिंपली लिखना होता है की जेन पब की, ठीक है। तो ये मेरी पब की हमें, मतलब फिर मेरी पब्लिक की हमें बता देगा। तो आप देख सकते हो ये हमारी पब्लिक की है। अभी चेक कर लेते हैं कि हमारे पास इस समय कितना बैलेंस है, ठीक है। तो हम लोग पहले अपना चेक कर लेते हैं कि हमारे वॉलेट में जिसकी पब्लिक की हमने जनरेट की है उसमें बैलेंस कितना है। तो बैलेंस, और इसके लिए मैं लिखूंगा डैश डैश यू आर एल, और यहाँ पे हम लोग डेवनेट का यूज़ करेंगे। तो devnet is just like test net. तो जैसे आपका मेन नेट होता है, टेस्ट नेट होता है, उसी तरह से सोलाना में एक डेवनेट भी होता है जो कि टेस्ट नेटवर्क की तरह ही आपकी पूरी तरह से बिहेव करता है। तो मैं यहाँ पे एंटर करूँगा और ये हमें बताएगा कि हमारे डेवनेट वाले वॉलेट में कितना बैलेंस है। आप देख सकते हो इसमें जीरो सॉल है। सॉल क्या है? सॉल इसकी यूनिट है, जैसे कि हमारे ethereum में क्या है, ई टी एच होती है, हमारे बिटकॉइन में बिटकॉइन ही होता है, उसी तरह से हमारे सोलाना के लिए ये क्या होता है, सॉल है। तो इस समय हमारे cryptocurrency वॉलेट में जीरो सॉल है। तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, कुछ cryptocurrency ट्रांसफर करनी पड़ेगी अपनी सोलाना, सोलाना के वॉलेट में। तो इसके लिए हमें क्या करना होगा, हमें एक कमांड का यूज़ करना होगा, सोलाना एयर ड्रॉप। तो ये क्या करेगा, एयर ड्रॉप कर देगा जितनी चाहे उतनी cryptocurrency हमारे वॉलेट में। तो यहाँ पे मैं लिखूंगा टू और इसके बाद हम लोग अपनी पब्लिक की को यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ यहाँ पे, ओके ठीक है, फिर से लिख देते हैं सोलाना एयर ड्रॉप टू, और यहाँ पे अपनी पब्लिक की आपको मेंशन कर देनी होगी। यहाँ पे मैंने क्या पेस्ट, ये पेस्ट नहीं हुआ, मैं फिर से कॉपी करता हूँ, copy and then paste, enter करूँगा तो आप देख सकते हो कि क्या कह रहा है कि requesting airdrop of two sol हो गया, यहाँ पे कुछ फेल हो गया, this can happen when the rate limit is reached. Okay, I think ये हो सकता है क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे एक्चुअली में एक गड़बड़ कमांड डाल दी है। पब्लिक की के बाद होना चाहिए यू आर एल डेवनेट भी, क्योंकि हमें ये भी बताना पड़ेगा कि हम लोग डेवनेट से ये चीज़ चाह रहे हैं, राइट। तो वो हम लोगों ने अपने कमांड में नहीं बताई थी, तो अब हम लोग करेंगे तो ये सही से रिजल्ट हमें देगा। तो आप देख सकते हो कि टू सॉल हमारे पब्लिक की मतलब हमारे वॉलेट में आ चुके हैं, और यही सेम चीज़ हम लोग जा सकते हैं सोलाना एक्सप्लोरर पे और वहाँ पे भी देख सकते हैं। तो ये हमें क्या करना होगा, इसके लिए हमें सिंपली कॉपी करना होगा अपनी पब्लिक की को यहाँ से, और यहाँ पे मैंने ओपन कर लिया है एक्सप्लोरर डॉट सोलाना डॉट कॉम। तो यहाँ पे भी हम लोग चेक कर सकते हैं हमारे इस समय वॉलेट में कितना बैलेंस है। तो मेन नेट की जगह हमें चेक चूज़ करना है डेवनेट, और यहाँ पे अपने पब्लिक की के एड्रेस को डाल देना है, इंटर। तो आप देख सकते हो कि हमारे जो बैलेंस है इस समय हमारे अकाउंट में वो इस समय टू सॉल है, ठीक है, और ये हमारा एड्रेस है। ओके, दैट्स वंडरफुल। चलिए चलते हैं नेक्स्ट स्टेप पे, जहाँ पे हम लोग टोकन क्रिएट करके देखने वाले हैं। तो अब हमें टोकन क्रिएट करना है, और टोकन क्रिएट करने के लिए हमें एक लाइब्रेरी का यूज़ करना होगा जिसका नाम है एस पी एल टोकन, ठीक है। तो इस लाइब्रेरी का यूज़ करके ही हम लोग टोकन को क्रिएट करेंगे। तो इसके लिए मैं यूज़ करूँगा कमांड कार्गो। तो ये कार्गो कौन सी कमांड है, ये कमांड आपकी रस्ट प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में मैंने बताई हुई है। अगर आपने नहीं देखा रस्ट प्रोग्रामिंग वाला प्रोग्रामिंग वाला ट्यूटोरियल तो आप वहाँ पे जाके इसे देख सकते हो। तो cargo install S P L S P L sorry token token क्या बोलूँ, टोकन सी एल आई, ठीक है। और इस तरह से अब हम लोग क्या कर रहे हैं, इसको इंस्टॉल कर रहे हैं। एस पी एल टोकन का यूज़ करके ही अब हम लोग क्या करेंगे, अपने टोकन को क्रिएट करेंगे। तो इसको आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर लीजिए। तो गाइज़ यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ एरर आ गया है। तो इसको एरर को रिजॉल्व करने का उन्होंने एक तरीका बताया है, ठीक है, तो वो मैं आपको बता दे रहा हूँ। तो मेरे में एरर क्या आ रहा है मैं बता देता हूँ। एक्चुअली मैं थोड़ा यहाँ पे दिक्कत है Solana Blockchain के साथ, तो आपको थोड़ा बहुत इसके साथ लगना पड़ेगा अगर कुछ एरर आता है तो। तो मेरे में तो ये कुछ एरर आया था, मैंने इसको सर्च किया तो उसमें उन्होंने ये सोल्यूशन दिया है। तो लेट्स ट्राई कि ये वर्क करता है कि नहीं, तो I am not sure. So मैं यहाँ पे इसको पेस्ट कर रहा हूँ एंड लेट्स सी. ओके, यहाँ पे could not permission हो गया। आई थिंक ये इसलिए नहीं रन कर रहा बिकॉज मुझे इसे सूडो के साथ रन करना चाहिए, राइट। इसको मैं सूडो के साथ रन करता हूँ, परमिशन मिल जाएगी तब मुझे। फिर करता हूँ मैं पेस्ट। अब मैं एक बार ट्राई करता हूँ। यहाँ पे मैंने अपना पासवर्ड इंटर किया तो लेट्स सी अगर शायद इससे ये मेरी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए तो हो सकता है आप लोगों के में भी एरर आए, तो प्लीज़ थोड़ा आपको इसमें खुद से ही रिजॉल्व करना पड़ेगा अगर कुछ इस तरह का एरर आता है तो। अब मुझे फिर से यहाँ पे एस पी एल टोकन को इंस्टॉल करना होगा। फिर से मैं एंटर करता हूँ, इनवैलिड यू आर एल। ओके, मैंने कार्गो नहीं डाला है, राइट। कार्गो इंस्टॉल पहले तो मैंने इंस्टॉल ही नहीं किया था, तो मैं कहाँ से S P L token create करने लगा था। ठीक है, थोड़ा बहुत ये सब इश्यूज आ सकते हैं क्योंकि अभी ये नई नई टेक्नोलॉजी ही है एक तरह से हम लोग देखा जाए तो। तो थोड़ा आपको यहाँ पे पेशेंस रखना होगा और फिर से ट्राई करना होगा। लेट्स सी वाला वर्क करता है कि नहीं, अगर नहीं वर्क करेगा तो मैं आपके साथ फिर से जो प्रॉब्लम आती है उसको आपको साथ शेयर करूँगा सोल्यूशन। ओके, तो यहाँ पे मेरा इंस्टॉलेशन कंप्लीट हो चुका है। आप देखोगे तो S P L, S P L token C L I मेरे में इंस्टॉल हो चुका है। आई होप आपके में भी अब इंस्टॉल हो गया होगा जो मैंने कमांड दी उसके थ्रू। तो आपको कोई और टाइप का अगर एरर आता है तो मैं यही कहूँगा कि आप एक बार गूगल पे सर्च करो, वहाँ पे आपको सॉल्यूशन डेफिनेटली मिल जाएगा। ठीक है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, पहले तो मैं इसको क्लियर कर लेता हूँ अपनी स्क्रीन को ताकि वहाँ पे आ जाए हम लोग ऊपर। ओके, तो अब हम लोग अपने टोकन को क्रिएट करेंगे, बट उसके पहले हमें दो स्टेप्स फॉलो करने होंगे। पहला होगा कि हमें टोकन के एड्रेस को जनरेट करना होगा, दूसरा होगा कि हमें अपने टोकन मतलब अपने अकाउंट को जनरेट करना होगा जहाँ पे हम लोग टोकन को ट्रांसफर करना चाहते हैं। तो इसके लिए हम लोग यूज़ करेंगे S P L token command का ही, जो कि अभी हम लोगों ने रिसेंटली इंस्टॉल किया है। क्रिएट टोकन, और बताना होगा कि कहाँ पे ये टोकन क्रिएट होगा, तो डेवनेट पे होगा। मैंने किया इंटर, तो आप देखोगे कि हमारे पास टोकन का एड्रेस जनरेट हो गया है। नेक्स्ट स्टेप, जैसे कि मैंने कहा कि अब हमें टोकन का अकाउंट जनरेट करना होगा, तो इसके लिए मैं लिखूंगा क्रिएट अकाउंट, जस्ट ऊपर वाली कमांड ही है एक तरह से, अगर आप ध्यान से देखो, बस टोकन की जगह मैंने अकाउंट को रिप्लेस कर दिया है डेवनेट। तो ये हमें क्या दे देगा, कि स्पेलिंग सही कर लूँ ये, ओके मैंने कुछ गड़बड़ कर दिया आई थिंक, क्रिएट, ओके मैंने एक चीज़ ये गड़बड़ कर दी कि मुझे अकाउंट जो मैं जनरेट कर रहा हूँ वो मैं किस टोकन के लिए जनरेट कर रहा हूँ मुझे ये भी बताना होगा। तो यहाँ पे मैं टोकन को कॉपी कर ले रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे उसको हम लोग पेस्ट कर देते हैं। अब ये सही है। तो मैं ये कह रहा हूँ कि अब हम लोग एक अकाउंट को क्रिएट करने जा रहे हैं जो कि इस टोकन के लिए है, इस टोकन एड्रेस के लिए जो हम लोगों ने अभी जनरेट किया। मैं करता हूँ इंटर, तो आप देखोगे कि हमारा अकाउंट भी अब जनरेट हो जाएगा। तो अभी तो हमारे अकाउंट में हमने सिर्फ इस अकाउंट को क्रिएट किया है, अभी हमारे अकाउंट में कोई भी बैलेंस नहीं है, और इस चीज़ को हम लोग चेक कर सकते हैं कि हमारे अकाउंट में टोकन अभी आया है कि नहीं आया है। तो इसके लिए हमें सिंपली लिखना होगा एस पी एल टोकन और यहाँ पे बैलेंस, ठीक है, तो ये बैलेंस बताएगा। तो हमें बैलेंस किस टोकन का चेक करना है, हमें बैलेंस इस टोकन का चेक करना है, राइट। तो मैं इसको कॉपी करूँगा, यहाँ पे पेस्ट करूँगा, और फिर इसके बाद मैं यहाँ पे वापस से डेवरल, डेवरल कह रहा हूँ, U R L DevNet, ये मैं एंटर कर दूँगा। तो ये हमें बता देगा कि हमारे इस समय अकाउंट में कितना टोकन है। तो आप देख सकते हो कि इस समय हमारे अकाउंट में जीरो टोकन है, ठीक है। तो बाय डिफॉल्ट ये चेक कर रहा है इसी अकाउंट के लिए, तो ये मत सोचना कि ये कैसे जीरो आ रहा है। तो इसी अकाउंट के लिए इसने चेक किया और इस अकाउंट के लिए इसमें क्या है, टोकन जीरो है। तो हमें अब क्या करना होगा, टोकन को क्रिएट करना होगा। और टोकन को क्रिएट करना मतलब एक तरह से तो यहाँ पे टोकन क्रिएट हो चुका है, एक तरह से मैं कहूँगा टोकन को मिंट करना होगा ताकि हमारे पास टोकन्स आ सके, ठीक है। तो टोकन को अब हम लोग एक तरह से कॉपीज़ अब क्रिएट करेंगे अपने इस टोकन के लिए। तो मैं इस टोकन को, वैसे मेरे पास पहले से एड्रेस है राइट, इस टोकन का पेस्ट कर दूंगा। और लेट से मुझे हंड्रेड टोकन्स जनरेट करने हैं तो मैं हंड्रेड टोकन्स जनरेट कर लूँगा। जितने चाहे टोकन्स आप जनरेट कर सकते हो, उसकी कोई दिक्कत नहीं है, डेफिनेट। और मैं इसको एंटर करूँगा तो आप देख सकते हो मिंटिंग हंड्रेड टोकन्स आ गया है। तो हमारे पास इतने टोकन्स इस अकाउंट में आ गए। देख रहे हो ना, रिसिपिएंट एड्रेस भी उसने बता दिया। और रिसिपिएंट एड्रेस अगर आप देखोगे, लेट मी शो यू, तो ये देखो आप अकाउंट हम लोगों ने इसी एड्रेस पे क्रिएट किया था और इसी एड्रेस के लिए हमारे पास हंड्रेड टोकन्स आ गए। अब हम लोग चेक भी कर सकते हैं। तो टोकन बैलेंस फिर से अकाउंट का चेक कर रहा हूँ, ठीक है। ऊपर वाली कमांड ही है ये, यहाँ वाली, ये वाली बैलेंस वाली, मैं एंटर करूँगा, देखोगे आप मेरे पास हंड्रेड टोकन्स इस अकाउंट में आ गए। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या किया, हंड्रेड टोकन्स को मिंट कर लिया। और कौन से टोकन्स है ये, ये टोकन्स क्रिएट किए गए हैं Solana Blockchain के ऊपर और उन्होंने हंड्रेड टोकन्स क्रिएट कर लिए हैं और ये ट्रांसफर भी कर लिए हैं अपने रिसिपिएंट एड्रेस पे। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ कि भाई जो भी अकाउंट एड्रेस है और जो भी टोकन का एड्रेस है उसको प्रिजर्व करके रखना। मतलब मैंने इसको क्या किया है, इसको एक फाइल में सेव कर लिया ताकि इसको हम लोग बार बार यूज़ कर सकें, क्योंकि अब हम लोगों ने टोकन क्रिएट कर लिया है, हमारे पास अब रिसिपिएंट का एड्रेस भी आ गया है। तो अब हम लोग नेक्स्ट स्टेप में और सारे स्टेप्स देखेंगे कि हम लोग टोकन के साथ क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। तो इन दोनों चीज़ों को सेव अपने पास रखना, ठीक है। इसको खोआ मत देना, वरना फिर से टोकन क्रिएट करना पड़ेगा, फिर से वही सारे स्टेप्स करने पड़ेंगे, बस ये बात है, वरना तो कोई दिक्कत नहीं है। तो अभी हम लोगों ने देखा कि किस तरह से टोकन को मिंट किया जा सकता है, किस तरह से टोकन को क्रिएट किया जा सकता है। अब एक चीज़ और देखते हैं, ठीक है। अगर लेट से मैं यहाँ पे और टोकन मिंट्स करना चाहता हूँ, जैसे अभी मैंने कुछ टोकन मिंट किए थे, हंड्रेड टोकन मिंट किए थे, मैं लेट से चाहता हूँ कि हंड्रेड टोकन और मिंट कर लूँ, तो क्या ये मैं कर सकता हूँ? मैं एंटर करूँगा, आप देखोगे मिंटिंग हंड्रेड टोकन की हो गई है। अगर मैं बैलेंस चेक करूँगा तो आप देखोगे कि अब मेरे अकाउंट में टू हंड्रेड टोकन्स आ गए होंगे। तो इसको मैं चेक करता हूँ, मैं बैलेंस वाला डालूंगा एंटर, तो आप देखोगे कि इस समय मेरे अकाउंट में टू हंड्रेड टोकन्स आ गए हैं। अब ये चीज़ अच्छी चीज़ नहीं है, राइट, क्योंकि अब मैं क्या कर रहा हूँ, मैं जितने चाहे उतने टोकन्स क्रिएट कर रहा हूँ। अब लेट से मैं किसी आईसीओ, मैं लेट से मैं एक आईसीओ लॉन्च करना चाहता हूँ, मैं इन्वेस्टर्स के पास जाता हूँ, मैं इन्वेस्टर से कहता हूँ भाई हम मैं हंड्रेड टोकन जनरेट करूँगा, आप ये हंड्रेड टोकन मुझसे खरीद लो, तो इस तरह से मुझे फंडिंग मिल जाएगी और मैं अपना प्रोजेक्ट बना पाऊंगा। बट क्या हो कि मेरे पास हंड्रेड टोकन्स है, मैं कल को फिर उसको टू हंड्रेड टोकन्स बना लूँ, कल को उसको थ्री हंड्रेड टोकन्स बना लूँ, तो इससे जिन इन्वेस्टर्स ने हंड्रेड टोकन्स के लिए लेट से शुरू में इन्वेस्ट किया था, फॉर एग्जाम्पल वन लाख रुपीज़। तो हर टोकन की कॉस्ट कितनी हो गई, वन थाउजेंड रुपीज़, राइट। तो वन थाउजेंड रुपीज़ हर एक टोकन की कॉस्ट हो गई। मगर जैसे ही मैंने हंड्रेड टोकन से टू हंड्रेड टोकन किए तो अब उस टोकन की कॉस्ट क्या हो गई, एक तरह से कम हो गई। सब बात समझ में आ रही है? ये थोड़ा आईसीओ वाला कॉन्सेप्ट है, ये चीज़ मैंने Blockchain वाले कोर्स में वैसे कवर अप किया है, अगर आपने वाला कोर्स नहीं देखा है तो आईसीओ वाले कॉन्सेप्ट में वहाँ पे मैंने बताया कि आईसीओ का क्या कॉन्सेप्ट होता है। तो द थिंग इज़ कि जब आप नंबर ऑफ टोकन्स की सप्लाई बढ़ाओगे, इस तरह से भी आप समझ सकते हो कि जैसे जैसे आप सप्लाई ऑफ टोकन्स बढ़ाओगे वैसे वैसे आपके टोकन की वैल्यू कम होती जाएगी, क्योंकि भाई किसी भी चीज़ की अगर सप्लाई ज़्यादा है और डिमांड उतनी नहीं है तो अपने आप उस चीज़ की वो जो वैल्यू होती है वो कम हो जाएगी। तो उसी तरह से हमें क्या करना होगा, हमें रिस्ट्रिक्ट करना होगा कि भाई हम एक लिमिटेड अमाउंट में ही टोकन को जनरेट कर सकें, मिंट कर सकें। तो इसलिए हमें जो हमारी Solana Blockchain है वो एक ऐसी कमांड ही प्रोवाइड करती है जिसके थ्रू हम लोग जो मिंटिंग ऑफ टोकन है उसको रिस्ट्रिक्ट कर सकते हैं। और वो कमांड क्या है, चलिए आइए उसको देखते हैं। तो अगर अभी हम लोग अपने एस पी एल, अपने इस टोकन की सप्लाई को चेक करेंगे तो आप देखोगे कि 200 टोकन हमारी इस समय सप्लाई में है, ठीक है। तो हमें इस सप्लाई को रिस्ट्रिक्ट करना है, याद रखना। तो मैं इसको यहाँ से कॉपी कर ले रहा हूँ और दिस सॉरी टोकन एड्रेस को, सो सॉरी यार, इसको मैं कॉपी करता हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पे फिर से लिखता हूँ SPL token supply और यहाँ पे इसको पेस्ट करते हैं एड्रेस को, ठीक है। और यहाँ पे dash dash U R L devnet, right. तो अगर अभी हम लोग अपनी सप्लाई को चेक करें तो 200 टोकन इस समय टोटल सप्लाई में है, राइट। अब हमें इस सप्लाई को लिमिटेड करना है ताकि बार बार कोई टोकन जनरेट ना कर सके, एक बार बार हम और जितने चाहे उतने टोकन जनरेट ना कर सके, एक लिमिटेड सप्लाई ऑफ टोकन ही जनरेट हो। तो इसके लिए मैं लिखूंगा SPL token और यहाँ पे मैं ऑथराइज करूँगा, ऑथराइज, और ऑथराइज में मैं फिर से यहाँ पे पेश करूँगा अपने टोकन का एड्रेस और इसके बाद मिंट, मैं मिंट को अब डिसेबल कर दूंगा, ठीक है। तो अब इसके थ्रू अब ओनर जितनी बार, अब ओनर क्या है वो अब वो और टोकन्स को जनरेट नहीं कर सकता। तो अब अगर हम अपने इन्वेस्टर्स के पास जाएंगे, हम कहेंगे भाई हमने क्या किया है, अपने टोकन की सप्लाई को लिमिटेड किया हुआ है, लेट्स से 200 टोकन से ज़्यादा अब नहीं मिंट हो सकते, तो हमारे इन्वेस्टर भी खुश रहेंगे और वो हमें पैसे देने को भी तैयार हो जाएंगे। तो यहाँ पे मैंने किया डेवनेट, इसको रन करते हैं, तो ठीक है, अब ये हमारा अपडेट हो रहा है। और इसके बाद अब हम लोग फिर से एक बार ट्राई करते हैं टोकन को मिंट करने की। तो यहाँ पे मैं मिंट करता हूँ, लेट्स से फिर से 100 टोकन, क्या हम लोग कर पाएंगे, लेट्स सी। तो आप देखोगे यहाँ पे एरर आ गया है, error processing instruction, custom program error. तो यहाँ पे एक एरर आ गया है कि हम लोग अब ज़्यादा टोकन जनरेट नहीं कर सकते। इसको हम लोग चेक भी कर सकते हैं बैलेंस फिर से चेक करके, let's see the balance again. तो अभी भी आप देखोगे हमारे पास 200 टोकन्स ही हैं। तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, अपनी टोकन सप्लाई को रिस्ट्रिक्ट कर सकते हो। अब हम लोग नेक्स्ट चीज़ को देखते हैं और नेक्स्ट चीज़ है बर्निंग ऑफ टोकन्स। तो एक चीज़ तो हमें क्लियर हो गई है कि मिंटिंग को कैसे करना है, क्रिएशन कैसे करना है, बर्न कैसे करना है, अरे सॉरी रिस्ट्रिक्ट कैसे करना है किसी यूज़र को कि वो अनलिमिटेड टोकन सप्लाई ना कर सके। अब हम लोग देखते हैं कि अगर हमें अपने टोकन्स को बर्न करना है, बर्न करने का मतलब क्या है कि हमने कोई टोकन जनरेट किए, लेट्स से मैंने हंड्रेड टोकन जनरेट किए, मैं इन्वेस्टर्स के पास गया, मैंने कहा भाई लेट्स से कि नाइन इन्वेस्टर्स थे, उन्होंने कहा यार वो हंड्रेड टोकन्स को हम लोग तैयार नहीं है, तुम कुछ टोकन सप्लाई अपनी कम करो, मतलब हम चाहते हैं कि टोकन और भी कम हो, क्योंकि जितने ज़्यादा टोकन कम होंगे मार्केट में उतनी ही ज़्यादा टोकन की वैल्यू बढ़ने वाली है। तो वो हमसे लेट्स से ये कहते हैं। तो मैं क्या करूंगा, मैं अपने टोकन्स को बर्न कर लूंगा, मगर मैं टोकन सिर्फ और सिर्फ अपने अकाउंट के ही बर्न कर पाऊंगा। ऐसा नहीं है कि लेट्स से मैंने टोकन कुछ इधर उधर अपने दोस्तों को दे दिए थे, मैं उनके भी अकाउंट से टोकन बर्न कर दूंगा, ऐसा नहीं है। मेरे पास as a CEO, as an let's say या सीईओ ही कहेंगे, फाउंडर, या फिर मेरे पास लेट्स से अभी टू हंड्रेड टोकन्स है, मैं उसमें से कुछ टोकन्स बर्न करना चाहता हूँ, तो वो मैं कैसे करूँगा? मैं इसके लिए यूज़ करूँगा S P L token burn और फिर अपने अकाउंट का एड्रेस, जो कि मैं देखो मैंने अभी क्लियर कर दिया ना स्क्रीन, अभी वरना दिक्कत हो जाती। यहाँ से मैं रिसिपिएंट का एड्रेस ले लूँगा, ठीक है, ये मेरा अकाउंट का एड्रेस हो गया, इसको मैं पेस्ट करूँगा यहाँ पे। ओके, मैंने आई थिंक गलत कर लिया है, it should be B right. यहाँ से कॉपी फिर से करते हैं, फिर से मैं इसे यहाँ पे फिर से करता हूँ पेस्ट, और यहाँ पे अब लेट से मैं अपने टेन टोकन्स बर्न करना चाहता हूँ, कौन से उस पर, डेवनेट पे, U R L devnet, let's burn ten tokens. तो हमारे टेन टोकन्स अब बर्न हो गए हैं। अब मैं वापस से अपना बैलेंस चेक करूँगा, तो मैंने यहाँ पे बैलेंस को फिर से चेक किया, तो अब आप देखोगे मेरे पास पहले 200 टोकन्स थे, अब मेरे पास 190 टोकन्स ही बचे हैं। तो इस तरह से आप अपने टोकन्स को बर्न कर सकते हो इन solana blockchain. तो अब हम लोग क्या देखने जा रहे हैं, अब हम लोग देखने जा रहे हैं कि जो हम लोगों ने टोकन क्रिएट किया है उसको हम लोग किस तरह से ट्रांसफ़र कर सकते हैं किसी और के वॉलेट में। लेट्स से मेरा कोई फ्रेंड है, हमें उसको टोकन ट्रांसफ़र करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए हमें पहले तो फैंटम वॉलेट को इंस्टॉल करना होगा, ठीक है। तो लेट्स से ये मेरा फ्रेंड है, लेट्स से अभी आप समझ सकते हो कि मैं आपका फ्रेंड हूँ, फॉर एग्जांपल आपको मुझे टोकन सेंड करना है, तो इसके लिए आपको पहले फैंटम, मुझे पहले फैंटम वॉलेट इंस्टॉल करना होगा, जो कि सोलाना का ही वॉलेट है जिस पर सोलाना के ही ट्रांजैक्शंस हो सकते हैं। मैं डेस्कटॉप पे यूज़ कर रहा हूँ तो मैं क्रोम को ही प्रेफर करूँगा, और यहाँ पे मेरे पास एक्सटेंशन वाला वो आ गया है, मैं ऐड टू क्रोम करूँगा। और ये सारी चीज़ें आप सोलाना के blockchain वाले ही, मतलब जो सोलाना की ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पे ही जाके करना, ठीक है। किसी भी वेबसाइट पे जाके फैंटम वॉलेट को मत इंस्टॉल करना, वरना इश्यूज हो सकते हैं, तो इस चीज़ को ध्यान रखना। डेफिनेटली हम लोग ये सारी चीज़ें डेफिनेट पे करने जा रहे हैं, but still I think prevention is better than cure, right. So let's do this. तो आई थिंक सोलाना हमारे में हो गया है, राइट, हमारे में फैंटम आ गया है। तो मैं लिखूँगा क्रिएट अ न्यू वॉलेट। तो ये जस्ट लाइक मेटामास्क वॉलेट ही है, अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं यहाँ पे एक पासवर्ड क्रिएट कर लेता हूँ।
ठीक है, तो आप लोग भी कर लो भाई, अगर आप लोग मेरे साथ कर रहे हो तो। एग्री किया टर्म्स एंड कंडीशन को, कंटिन्यू किया। तो यहाँ पे वही चीज़ है जैसे कि हमारे उसमें था, अगर आपको याद हो मेटामास्क वॉलेट में, वहाँ पे भी हमें एक सीक्रेट रिकवरी फेज मिलता था, यहाँ पे भी हमें मिला हुआ है। तो इसको हमें क्या कर लेना चाहिए, इसको मुझे कॉपी कर लेना चाहिए, या फिर मैं इसकी तो फ़ोटो ले ले रहा हूँ अपने ही मोबाइल से, ठीक है। तो आप लोग चाहे तो अपने मोबाइल से ले लो, जो चाहे वो कर लो, क्योंकि हम लोग सिर्फ और सिर्फ एक ट्यूटोरियल देखने जा रहे हैं, तो ये इसीलिए अभी के लिए इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। बट हाँ, अगर आप लोगों के पास रियल कुछ सोलाना के वो हैं तो भाई प्लीज़ ये सारी चीज़ें रिवील मत करना, ओके। फिर यहाँ पे कह रहा है you can Phantom at any time by using this, okay continue करते हैं, फिर कंटिन्यू, ठीक है, हो गया आई थिंक। तो एक्सटेंशंस में जाता हूँ मैं और यहाँ पे फैंटम को यूज़ करता हूँ, ठीक है। तो ये आप देखोगे यहाँ पे ऊपर ये मेरा अकाउंट एड्रेस है, ठीक है। तो इसको मैं कॉपी कर लूँगा क्योंकि इसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी। दूसरी चीज़ हमें यहाँ पे ये करनी होगी कि मैनेज टोकन लिस्ट में जाके यहाँ पे टोकन्स को, मतलब जिस टोकन को हमें क्रिएट करना है, क्योंकि हम लोगों ने कस्टम टोकन क्रिएट किया हुआ है, राइट। तो उस कस्टम टोकन को हमें एड्रेस यहाँ पे देना होगा। तो वापस से चलते हैं मेरे Virtual Box में। तो मैंने अपने क्रोम एक्सटेंशन को अपने डेस्कटॉप, मतलब कि विंडोज़ डेस्कटॉप पे किया है, बट आप चाहो तो उसको अपने Virtual Box पे भी कर सकते हो, क्योंकि मेरे Virtual Box में था नहीं क्रोम, तो इसलिए मैंने वहाँ पे नहीं किया और मुझे पता भी नहीं था कि वो मोजिला के लिए है अभी, तो दैट्स द थिंग, वरना आप अपने Virtual Box पे भी कर ही सकते हो। तो यहाँ से मैं करता हूँ टोकन का एड्रेस कॉपी, ठीक है। तो इससे हमें ये भी क्लियर हो जाएगा कि ऐसा नहीं कि एक ही सिस्टम पे सारी चीज़ों को होना चाहिए, अलग अलग चीज़ों, मतलब अलग अलग सिस्टम पे भी हैं तो चल जाएगा। और अब यहाँ पे मैं मिंट करने वाले एड्रेस को पेस्ट कर दिया है, टोकन के एड्रेस को। इसका नाम रख देते हैं सी ईटर, ठीक है। तो Code Eater भाई थोड़ा समझ रहे हो ना, मतलब ज़रूरी है यार ये सब भी ब्रांडिंग वांडिंग भी करनी पड़ती है। इसको रख देते हैं सी ई टी, ठीक है। और इसको मैं ऐड कर देता हूँ, वंडरफुल। तो हमारा ये टोकन अब ऐड हो चुका है। तो ये हमारे वॉलेट का एड्रेस है, इसको मैं कॉपी कर ले रहा हूँ क्योंकि इसी को हमें ट्रांसफ़र करना है। वापस चलते हैं, यहाँ पे आते हैं। तो इसको जो एड्रेस मेरे दोस्त का है उसको भी, मतलब दोस्त इन द सेंस जिस वॉलेट पे हमें ट्रांसफ़र करना है उसका भी एड्रेस यहाँ पे मैं पेस्ट कर ले रहा हूँ, उसकी हमें ज़रूरत पड़ेगी बिकॉज यहाँ पे अब हमें ट्रांसफ़र करना होगा। तो S P L token transfer transfer, और ये ट्रांसफ़र हमें क्या करना है, ये वाला टोकन करना है, राइट। टोकन का एड्रेस ले लेते हैं और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देते हैं। लेट से मुझे यहाँ मेरे दोस्त को या फिर इस वॉलेट एड्रेस पे थर्टी टोकन्स भेजने हैं तो मैं थर्टी लिख लूँगा, और जिसको भेजने हैं उसका फिर यहाँ पे अकाउंट एड्रेस, तो ये वो वॉलेट है जिसको मुझे भेजना है, इसको मैं कॉपी कर ले रहा हूँ और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर ले रहा हूँ। और फिर कहाँ पे ये चीज़ हो रही है, डेव नेट पे हो रही है, right, U R L dev dev net, let's press enter.
And here it is. तो इसको चेक कर लेते हैं। एक चीज़ अच्छी लगी मुझे इस फैंटम वॉलेट की कि ये बार बार ना क्लोज नहीं होता, मेटामास्क वॉलेट बार बार क्लोज हो जाता है जैसे ही विंडोज़ इधर उधर होती हैं। ये चीज़ मुझे सही में अच्छी लगी इसकी, थोड़ा समझने में मुझे भी आसानी हो रही है। ठीक है, ये अब मुझे जाना है बैक, राइट। क्लोज क्यों नहीं रहा दोस्त? तो मैं इसकी तारीफ़ कर रहा था और ये तो सनम बेवफा निकल गया। हाँ कोई बात नहीं, फिर से इसको ओके, मैंने सही सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर लिया। फैंटम को फिर से मैं ओपन करता हूँ। लेट्स सी कि हमारे पास आए हैं कि नहीं थर्टी टोकन्स। ठीक है, manage token list, let's see भाई। ओके ओके ओके, मैं confuse confuse confuse. Let's see manage token list, यहाँ पे सी ई, ओके, यहाँ पे मेरे टोकन क्यों नहीं दिख रहा दोस्त? एक चीज़ हम लोगों ने गड़बड़ ये की ना कि हम लोगों ने सेटिंग्स में जाके सोलाना पे ही हैं हम लोग, राइट, और हमें चेंज करनी चाहिए थी सेटिंग्स। सेटिंग्स एज इन कि हमें नेटवर्क सेटिंग्स को चेंज करना चाहिए था, हम लोग डेवनेट पे हैं, राइट। हाँ, अब ये चीज़ सही चलेगी, राइट। तो आई थिंक गड़बड़ हमारी तरफ से थी जो मैंने की थी। अब हम लोग यहाँ पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, राइट। अब हम अपने डेवनेट पे आ गए हैं, मैनेज टोकन पे जाते हैं, फिर क्रिएट करते हैं। अब यहाँ पे देखो भाई, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि क्रिएट हो जाए इस बार एटलीस्ट। सी ईटर, सी ईटर, और यहाँ पे C T E add to transaction है भाई, कंटिन्यू, क्लोज। देखो ये क्लोज ही नहीं हो रहा, ठीक है। फ़िलहाल कॉपी करता हूँ इसे और वापस चलते हैं, फिर से एक बार ट्रांसफ़र करते हैं। तो एस पी एल टोकन, ठीक है, तो सारी चीज़ें तो वही रहेंगी, अकाउंट एड्रेस भी वही है। एक बार फिर से ट्रांसफ़र करते हैं। अब आई तो the recipient address is not found बता रहा है, अलाउड। ओके, आई थिंक यहाँ पे ट्रांसफ़र हुआ ही नहीं, आप देख रहे हो मैं ध्यान नहीं दिया, बट ये कह रहा है कि अलाउड अनफंड रिसिपिएंट, हमें ये भी ऐड करना होगा, ठीक है। तो ऐसा करते हैं, इसको भी ऐड कर लेते हैं, फिर से एंटर मारते हैं, ठीक है। अभी भी देखो कुछ एरर आ रहा है, फंड रिसिपिएंट भी ऐड करने को कह रहा है। अच्छा, कुछ अलग ही चल रहा है इस समय आज। तो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ फिर से, मैं सिंपली बस इंस्ट्रक्शंस को फॉलो कर रहा हूँ गाइस, ठीक है। पेस्ट फिर से करते हैं। आई थिंक अब हमारा जाके ट्रांसफ़र कंप्लीट हुआ है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो अब जाके सेंडर, रिसिपिएंट और रिसिपिएंट, ठीक है। तो मैं भी एक पहली बार ही ट्राई कर रहा हूँ कि किस तरह से सोलाना पे ये टोकन ट्रांसफ़र होता है। तो आई थिंक अब ये ट्रांसफ़र हो चुका है। अब इसको हम लोग चेक कर सकते हैं अपने वॉलेट में। Let's go to my wallet back, close होगा नहीं ये, यहाँ तो अलग ही कुछ सिस्टम चल रहा है इसका वॉलेट का। वैसे मैंने बता दिया है यार, हाँ ठीक है, कैसे होता है ये पता नहीं, अब ये इनका क्या सिस्टम है मुझे नहीं मालूम। कनेक्शन क्लस्टर इंटरऑपरेटेड, ओके ठीक है, यहाँ पे कोई अननोन टोकन आ रहा है, let's see that. Okay, I think कुछ गार्बेज करके ही टोकन आ गया है, टोकन ट्रांसफर हुआ है, बट जो आप लोग देख रहे होते ना कि जब मैं क्लोज कर रहा था वो क्लोज हो नहीं रहा था। आई थिंक टोकन ऐड नहीं हो रहा है, मतलब जो कस्टम टोकन का नेम हम लोग ऐड करना चाह रहे हैं वो नहीं हो रहा है। बट तब भी यहाँ पे आप देखोगे थर्टी टोकन्स अभी एक मिनट पहले ही हमारे में ट्रांसफर हुए हैं, तो आई थिंक ये वही टोकन्स हैं जो हम लोगों ने ट्रांसफ़र किए थे, ठीक है। तो this is a good news कि हम लोगों ने एटलीस्ट ट्रांसफ़र कर लिए हैं अपने टोकन्स। डेफिनेटली हम लोग अपने टोकन का नाम नहीं दे पाए, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि ट्रांसफ़र हो चुके हैं टोकन्स। और इस चीज़ को हम लोग मैच कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास सिग्नेचर है फोर डी ई करके, और यही सेम सिग्नेचर आप देखोगे यहाँ पे भी प्रेजेंट है फोर डी ई करके। तो सक्सेसफुली हम लोगों ने टोकन ट्रांसफ़र भी कर लिया है अपनी solana blockchain के ऊपर। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पे हम लोग कंप्लीट करेंगे एक सोलाना के प्रोजेक्ट को। तब तक के लिए बाय बाय। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। तो आई होप आपको ये कोर्स अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये कोर्स अच्छा लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर से करिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से करिएगा, क्योंकि मैं रेगुलरली blockchain से रिलेटेड नए नए courses अपलोड करता रहता हूँ। साथ ही साथ ये मेरी इंस्टाग्राम आईडी है, इसको भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, मुझसे आप डायरेक्टली इंटरेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप Blockchain developer हैं या फिर आप Blockchain developer बनना चाहते हैं तो हमारी डिस्कॉर्ड की लिंक Blockchain डेवलपर्स के लिए डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, वो उसको जाके वहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर उनके वहाँ पर कोई डाउट्स हैं तो वो डायरेक्टली Blockchain कम्युनिटी से पूछ सकते हैं। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और लाइक शेयर सब्सक्राइब, बस ये तीनों चीज़ें कर देना। मिलते हैं, बाय बाय।